अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, dj voice channel में वेलकम है आप सब लोगों का। फ्रेंड, ताज़ा तरीन और इंपॉर्टेंट अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। immigrants को लेकर बड़ी और ताज़ा तरीन अपडेट है, ख़ासतौर पर suella braverman की जानिब से बड़ी और ताज़ा तरीन अपडेट जारी की गई है, जो कि नया एक्शन immigrants के लिए बड़ी और ताज़ा तरीन अपडेट है। immigrants को लेकर suella braverman की जानिब से बड़ी स्टेटमेंट जारी हुई है, वो आज की इस वीडियो में डिटेल के साथ आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। लेकिन उससे पहले आप दोस्तों से रिक्वेस्ट यही है हमेशा की तरह कि वीडियो को तफसील से और आखिर तक देखिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में दिए गए बेल के ऑप्शन को प्रेस करके ऑल कर दीजिएगा। बढ़ते हैं ताज़ा तरीन अपडेट की जानिब। तो फ्रेंड, अपडेट कुछ यूँ है कि suella braverman का कहना है कि वो immigrants जो कि कैंपस वगैरह में हैं, जिनको डिपोर्टेशन के हवाले से कहा गया था, यानी कि इनको डिपोर्ट किया जाएगा इनके होम कंट्री में, तो उनको अभी नहीं रोका जाएगा, उनको लाजमी तौर पर डिपोर्ट किया जाएगा, क्योंकि उसमें कुछ ऐसे immigrants शामिल हैं जो कि क्रिमिनल एक्टिविटीज़ जिनके स्टेटस नहीं सही हैं, तो उनको लाजमी तौर पर उनके होम कंट्री में डिपोर्ट किया जाएगा। उनको कैंप्स वगैरह में रखने का मकसद ही ये था कि इनको यहाँ पर रख कर फिर उसके बाद इनको चार्टर्ड फ़्लाइट्स के ज़रिए इनके होम कंट्रीज़ में इनको डिपोर्ट किया जाए। जैसा कि आप सब लोगों को मालूम है कि जहाँ पर suella braverman की जानिब से कुछ अच्छे इंतज़ामात किए जा रहे हैं और कुछ ऐसे इंतज़ामात भी हैं जो वो भी immigrants के थोड़े बहुत ख़िलाफ़ ही हैं, लेकिन उनका ये कहना है कि हम उन immigrants के ख़िलाफ़ हैं जिनके स्टेटस नहीं साफ, जो क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में शामिल हैं। उनका ये कहना है कि हमारा ये मकसद हरगिज़ नहीं है कि immigrants को तंग करना, क्योंकि जिन ममालिक के साथ हमारे एग्रीमेंट हो चुके हैं और डेपोर्टेशन उनको लाजमी तौर पर करना है उन कंट्रीज़ के immigrants को, क्योंकि वो कैंपस वगैरह में एक बड़ी तादाद में immigrants मौजूद हैं, तो उनको डिपोर्ट करना लाजमी जो कि बनता है, जो कि कानून भी है। उनका ये कहना है कि उनसे एग्रीमेंट करने का मकसद ही ये था कि हम आपके वो immigrants जो कि गलत तरीके से आए और जो कि गलत एक्टिविटीज़ में शामिल हैं, तो उनको हम लाजमी तौर पर डिपोर्ट करेंगे। इसके अलावा उनका ये कहना है कि बॉर्डर्स पर भी काफ़ी ज़्यादा immigrants की तादाद में इजाफ़ा हो रहा है, उनको रोकना भी हमारी पहली तरजीह है। अब देखना यह है कि आने वाले दिनों में कैसे उनको डिपोर्ट किया जाता है। इस हवाले से उन्होंने अहम ऐलान जारी कर दिया है। तो ये एक ताज़ा तरीन और इम्पोर्टेंट अपडेट थी तमाम तर immigrants भाइयों के लिए, जो कि आप लोगों से शेयर करना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी था। उम्मीद करते हैं आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाजमी तौर पर लाइक शेयर करें। मजीद मिलते हैं किसी और इंपॉर्टेंट अपडेट में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।